दोस्तों यार आज हम बात करने वाले हैं एचपी के गेमिंग लैपटॉप के बारे में, जिसका नाम है HP Pavilion Ryzen 5। सो ये गेमिंग लैपटॉप काफ़ी अच्छी प्राइस पे देखने को मिल रहा है और इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं काफ़ी अच्छे हैं। इस जो है लैपटॉप में आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिलेगी, लेटेस्ट AMD Ryzen का प्रोसेसर मिलता है, एनवीडिया जो है यहाँ पे आपको ग्राफिक्स प्रोवाइड करता है इस लैपटॉप में, और यहाँ पे आपको एनहांस्ड थर्मल सॉल्यूशन भी मिलता है, जिसकी मदद से जो एयर फ्लो है लैपटॉप का वो ऑप्टिमाइज़ होता है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिलती है आपको जो है लैपटॉप में, एंड गेमिंग वगैरह जो है यहाँ पे अच्छे से आप कर पाओगे। जो स्क्रीन है काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है इसकी, जो है नैनो बेजल्स के साथ देखने को मिलता है और ऑडियो जो है वो भी क्रिस्प साउंड के साथ आता है। सो स्टार्ट करते हैं फटाफट से वीडियो को। आप सभी को इसी लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स, प्राइस के बारे में कंप्लीट डिटेल्स बताता हूँ। तो जनरल स्पेसिफिकेशंस की बात कर ली जाए तो ये गेमिंग लैपटॉप है, आप इसे मल्टीटास्किंग वगैरह के लिए भी इजीली यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ऑलरेडी प्रोवाइडेड देखने को नहीं मिलता है, तो अगर आप सोच रहे हो कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होगा इसमें, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आपको जो है अलग से परचेस करना पड़ेगा। बात करते हैं प्रोसेसर एंड मेमोरी फीचर्स की, तो इसमें आपको फोर जी बी की जो है डेडिकेटेड ग्राफिक मेमोरी कैपेसिटी मिलती है, जो कि G D D R six type वाली मेमोरी है, और वहीं पे Ryzen 5 हेक्सा कोर का प्रोसेसर मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको अच्छा प्रोसेसर मिल रहा है, आपको ग्राफिक्स भी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। जो SSD इसमें लगाई गई है वो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की है, एट जी बी का आपको D D R four type वाली रैम मिल जाती है। आप चाहो तो सिक्सटीन जी बी तक रैम को एक्सपैंड भी कर सकते हो। और प्रोसेसर वेरिएंट जो है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच का है। यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड देखने को मिलेगी, टर्बो बूस्ट के साथ फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें Windows 10 Home मिलता है, जो कि 64 बिट सिस्टम आर्किटेक्चर के साथ आता है। पोर्ट एंड स्लॉट फीचर्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको इसमें माइक इन देखने को मिल जाएगा, आर जे फोर फाइव का पोर्ट मिलता है, सभी U S B and H D M I ports मिल जाते हैं, मल्टी कार्ड स्लॉट यहाँ पे मिलता है जिसमें three in one card reader मिलता है। एंड जो इसका SSD का जो हार्डवेयर इंटरफेस है वो P C L E N V M point two है। और डिस्प्ले एंड ऑडियो फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको 15.6 इंच की स्क्रीन साइज़ की डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि एक full H D W L E D backlit I P S anti glare की माइक्रो एज वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। ब्राइटनेस जो है 250 निट्स की दी गई है। कलर गैमेट यहाँ पे आपको जो है 45% तक देखने को मिल जाता है। इसमें जो स्पीकर्स दिए गए हैं काफ़ी अच्छे स्पीकर्स हैं, आपको ऑडियो मिलता है बैंग एंड ओलुफसन की तरफ से, डुअल स्पीकर्स मिलते हैं, आपको यहाँ पे जो है माइक्रोफोन भी मिल जाता है। जो स्क्रीन की रिफ्रेश रेट है वो 144 हर्ट्ज़ की देखने को मिलती है। और वहीं पे जो वेट है इस लैपटॉप का 1.98 केजीज़ का है और इसे आप कहीं भी कैरी कर सकते हो, ज़्यादा हैवी भी नहीं है। इसमें आपको H P true vision H D webcam भी मिलता है वीडियो कॉल्स वगैरह के लिए। और जो कीबोर्ड है फुल साइज़ का आपको जो है अल्ट्रा वायोलेट बैकलेट वाला शेडो ब्लैक कीबोर्ड मिलता है न्यूमेरिक कीपैड के साथ में। ये एक बैकलिट कीबोर्ड है और जो है यहाँ पे जो बैटरी मिलती है इस लैपटॉप में 52.5 डब्ल्यू एच की जो है पॉलीमर बैटरी देखने को मिल जाती है। ओवरऑल काफ़ी अच्छा लैपटॉप है। इसको जो है आप फ्लिपकार्ट पे परचेस कर सकते हो। Fifty nine thousand nine hundred ninety rupees में देखने को मिल रहा है इसका प्राइस अभी। सो आप जो है फ्लिपकार्ट पे इसे परचेस कर सकते हो। डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है, Windows 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है एंड बैकलिट कीबोर्ड मिलता है। गेमिंग वगैरह आप स्मूथली इसमें कर पाओगे। सो आप सभी को कैसा लगा ये लैपटॉप अपने ओपिनियन शेयर करते हुए बताना कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आई हो आप सभी को तो प्लीज़ यार इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर देना चैनल पर नए हो तो। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।